हिंदुत्व के पिछले एपिसोड में सावरकर के अनुमानों की सीमा अपनी हदों को लांघ कर एक नए इतिहास की रचना करती है और हमें बताती है कि किस तरीके से बौद्ध धर्म ही दरअसल भारत के पतन का मुख्य कारण था और बौद्ध धर्म की वजह से ही जो विदेशी आक्रांत थे, जो हमलावर थे, वो हमारी तरफ आकृष्ट हुए और उन्होंने भारत की धरती को तहस नहस कर दिया। इसी कारण हिंदुओं को ऐसा लगा कि अब बौद्ध धर्म का नाश कर देना ही सबसे उचित कार्य होगा, इसलिए उन्होंने बौद्धों को यहाँ से, भारत की धरती से पूर्ण रूप से खदेड़ दिया और उनके मठों तक को ध्वस्त कर दिया। साथ ही उन्होंने ये बताया है कि सशर्त बौद्धों को इस देश में रहने की इजाजत दी गई कि वो कोई राजनीतिक कार्य नहीं करेंगे, राजनीतिक सत्ता हासिल करने की कोशिश नहीं करेंगे, तभी वे भारत में रह सकते हैं, अन्यथा भारत के बाहर चले जाएं। ऐसा सावरकर बताते हैं। और ये भी सरासर झूठ है, बौद्धों के जाने के बाद ही भारत पे सारे हमले हुए हैं। क्या मुगल, क्या फ्रांसीसी और क्या अंग्रेज, क्या पुर्तगाल, शक, हूण, सब इसी समय के आक्रमणकारियों में से आप देख सकते हैं। बौद्ध काल के बाद ही इनका इतिहास शुरू होता है। उसके बाद वे लिखते हैं कि बौद्ध धर्म ने जो है वैदिक धर्म का बड़ा ही नुकसान किया और संस्थाओं को पुनः स्थापित करने में हिंदुओं ने जी जान लगा दी। वर्ण व्यवस्था जो थी बौद्ध धर्म में पूरी तरीके से नष्ट नहीं हो पाई थी, अतः हिंदुओं ने उनका पुनरुत्थान करना शुरू किया और वर्णाश्रम व्यवस्था को पुख्ता बनाया। यहां तक तो हमने पिछले एपिसोड में पढ़ लिया था। अब हम आज चर्चा को इसके आगे लेकर चलेंगे, तो चलिए मेरे साथ। jay bhim, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं ambedkarnama. आज का टॉपिक है हिंदू राष्ट्र को अपने स्वतंत्र अस्तित्व की पहचान किस तरह मिली, अब जानिए। हिंदुस्तान में बौद्ध धर्म के ह्रास के लिए तथा इसका पूरा होने के लिए राष्ट्रीय तथा राजकीय घटनाएं ही उत्तरदायी थीं। राष्ट्रीय और राजकीय घटनाएं, ये पिछले कई एपिसोड से जब से थर्ड चैप्टर शुरू हुआ है हम ये सारी घटनाएं सुनते चले आ रहे हैं, ऑफ कोर्स सावरकर के मन की बात के माध्यम से। बौद्ध धर्म का अब कोई भौगोलिक केंद्र नहीं था। बौद्ध धर्म को सिर आंखों पर बैठाकर नर्तन करने से हिंदुस्तान का संतुलन बिगड़ गया था। तो भाषा का चुनाव देखिए किस तरह का है। खिल्ली उड़ा रहे हैं कि जो बौद्ध धर्म का को अपने सर पर लाद कर ढो रहे थे ना और नाचते फिर रहे थे पूरे दुनिया में कि शांति स्थापित करेंगे, शांति स्थापित करेंगे, उसने जो है भारत का, हिंदुस्तान का सॉरी, संतुलन बिगाड़ दिया। कितनी खराब भाषा का इस्तेमाल है।
उसे पूर्व स्थिति में लाना अत्यधिक आवश्यक हो गया। मतलब वर्ण व्यवस्था का दोबारा से लागू और पुख्ता तरीके से अब की बार लागू होना निश्चित हो गया। किसी जीव जंतु के समान राष्ट्र को अपने अस्तित्व की पहचान जब हुई तथा इस अस्तित्व को मिटाने हेतु आक्रमण करने वाली विदेशी शक्ति से युद्ध आरंभ हुआ, तब हमारा निश्चित स्थान कौन सा है, इसे प्रदर्शित करना बहुत आवश्यक हो गया। हम सामूहिक तथा राष्ट्रीय दृष्टि से अतिरिक्त भौगोलिक दृष्टि से भी निश्चित ही स्वतंत्र राष्ट्र हैं। ऐसा समूचे विश्व को गरज कर कहने के लिए हमने स्वयं प्रेरणा से अपने अधीन भूभाग दर्शाने वाली सुस्पष्ट सीमाएं दिखाने वाली रेखाएं खींच डाली। तो लगता है ये जो चीन और पाकिस्तान को गरज गरज कर धमकी देना और लाल लाल आंखें दिखाना मोदी जी ने सावरकर जी से ही सीखा है हिंदुत्व पढ़ के। मुझे तो ऐसा ही जान पड़ रहा है। और दूसरी बात ये कि भारत को एक राष्ट्र के रूप में बांधने का सारा श्रेय जो है वो अंग्रेजों को जाता है। उससे पहले भारत सिर्फ छोटी बड़ी रियासतों का जमावड़ा भर ही था जो आपस में ही लड़ती रहती थी। इसे एक राष्ट्र के तौर पर भौगोलिक रूप से अंग्रेजों ने ही समृद्ध किया है। प्रकृति ने ही हमारे दक्षिण दिशा के सीमांत प्रदेश सुनिश्चित कर दिए थे हिंद महासागर के जरिए। राजनीतिक गतिविधियों की नजर में वे मान्यता प्राप्त भी थे और पवित्र भी। नेक्स्ट टॉपिक सुनिए, हिंदू राष्ट्र का उत्तर दक्षिण सीमांत। हम लोगों का दक्षिण द्वीप समुदाय अमर्यादा तथा असीम सागर से परिवेष्टित था। सागरी सौंदर्य के लिए अत्यधिक उत्कृष्ट, अतीव रमणीय तथा नितांत काव्यमय है। तो जो तीन समुद्र जहां पर मिलते हैं तमिलनाडु में, कन्याकुमारी जिसे हम कहते हैं, उसका जिक्र है। और वहां की विवेक विवेकानंदा रॉक भी आप लोगों में से बहुतों ने देखी होगी अपनी आंखों से। इस समुद्र के दर्शन से हमारी अनेक पीढ़ियों के कवियों तथा देशवासियों को दर्शन सुख मिला, परंतु वायव्य सीमा प्रांत में विभिन्न जातियों के परस्पर संबंधों में इतनी अधिक वृद्धि हुई है कि इससे हम लोगों की जातियों का विशुद्ध स्वरूप नष्ट होने का भय उत्पन्न हो गया। कहने का मतलब यह है कि फ्रांसीसी, पुर्तगाल सभी जो हैं वो दक्षिण सीमांत के जरिए ही भारत में घुसे हैं और वहां पर संस्कृतियों का सम्मिश्रण कुछ इस तरीके से है। जब आप केरला घूमने जाएं या तमिलनाडु घूमने जाएं तो वहां पर बहुत ज्यादा तादाद में पुर्तगाली जो पैलेसेस हैं, डच पैलेसेस, वो आपको देखने को मिलते हैं। फ्रांसीसी सभ्यता की झलक आपको जगह-जगह देखने को मिल जाएगी। वहां पर बड़े-बड़े चर्च हैं। तो संस्कृतियों का बहुत ज्यादा सम्मिश्रण वहां पर हुआ है और जो है नस्लीय शुद्धता नष्ट हो गई है।
तो इसका डर यहाँ पर सावरकर बता रहे हैं कि इस विशुद्ध संस्कृति के नष्ट होने का डर उन्हें सता रहा है यहाँ पर। वहाँ की सीमाएँ भी बहुशः बदलती रहीं। राष्ट्र की सुरक्षा के लिए भी ये एक संकट बन गया। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि उज्जैन नगरी के महाकाल के नेतृत्व में मिली स्वदेश निर्माण की प्रेरणा से दक्षिण की तरह उत्तर की सीमा रेखा भी सुस्पष्ट और सुरक्षित करने की ओर देशभक्तों का ध्यान गया। अब आखिर ये महाकाल कौन है, इसका फुटनोट में कोई ब्यौरा नहीं है। यदि होता भी तो वे स्वयं सावरकर की अपनी कोई लिखी वांग्मय से ही उठाकर दिया गया होता। सिंधु नदी जैसी भव्य नदी और रमणीय नदी से बढ़कर अच्छी सीमा रेखा उन्हें कहाँ मिलती। जिस दिन हमारे पूर्वज इस नदी को लांघ कर आए, उसी दिन से नदी के उस पार रह रहे परिजनों से उनका कोई नाता नहीं रहा। तो चैप्टर सेकंड में हमने शुरुआत ही सावरकर इस चीज से करते हैं जो हमने पढ़ा था कि किस तरीके से अपने जाति बांधवों से जब ये आर्य पूर्ण रूप से स्वतंत्र हुए तब तक जो है सिंधु घाटी सभ्यता को वे बहुत उन्नत कर चुके थे, ऐसा सावरकर ने लिखा है, जो कि अगेन उनके मन की ही बात है, प्रमाणिक तौर पर तथ्यपरक बात नहीं है। यहाँ उन्होंने नए राष्ट्र के आधारशिला रखी तथा स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में उनका पुनर्जन्म हुआ। नवीन आशा तथा ध्येय आकांक्षाओं से प्रेरित होकर उन्होंने अन्य लोगों को अपने में समा लिया। तो मतलब वर्ण व्यवस्था की जब शुरुआत करी तो सेकंड चैप्टर में इसके ऊपर भी स्पष्ट तौर पर सावरकर ने लिखा है कि किस तरीके से आर्यों ने अनार्यों के साथ मिलकर एक नई जाति की शुरुआत करी। तो ये जाति जो थी ये वर्ण व्यवस्था ही थी, जिसे अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा कि बौद्धों ने उसे नष्ट करने की कोशिश करी और जाति व्यवस्था को बहुत नुकसान पहुंचाया, लेकिन उसे पूरी तरीके से नष्ट नहीं कर सके। और फिर बौद्धों को यहाँ से खदेड़ने के बाद, उनका विध्वंस करने के बाद हिंदुओं ने दोबारा से अपनी संस्थाओं और वर्ण व्यवस्था को दोबारा से दुरुस्त किया। अभी हमने पढ़ा इससे पिछले टॉपिक में। स्वयं की अभिव्यक्ति के साथ एक नई जाति तथा राज संस्था के रूप में भविष्य में अत्यधिक विकास तथा उन्नति करने के बाद एक अटल सत्य बन गई। इस नई जाति तथा राज संस्था का अन्य नाम नहीं था, परंतु ये लोग अत्यंत योग्य और स्फूर्तिमय सिंधु अथवा हिंदू नाम ही धारण करेंगे, ये निश्चित हो गया था। इतने निश्चयता के साथ कैसे कह सकते हैं सावरकर? क्या वे उस वक्त वहाँ पर थे? क्या ये उनका पुनर्जन्म है या उन्हें कोई दिव्य दृष्टि ही प्राप्त हो गई थी कि वे अच्छी तरह से लिख पा रहे हैं कि ऐसा उन्होंने अनुमान लगा लिया था कि या तो वे भविष्य में सिंधु या हिंदू नाम से ही जाने जाएँगे।
अब उसके आगे अगेन संस्कृत का कोई श्लोक है। सिंधु स्थान निमिज्ञेयम राष्ट्र मारस्य चोत्तमम। सॉरी, एकदम गाली जैसा लग रहा है, बट इट्स ओके। गूगल पर मैंने शब्द दर शब्द भी सर्च की थी और पूरा ये श्लोक डालकर भी मैंने सर्च की थी, लेकिन गूगल ने अगेन नो रिजल्ट्स दिखाया है। लेकिन लगातार सर्च करते रहने से और ये स्पेसिफिकली चोत्तमम शब्द डालने से एक ट्विटर अकाउंट खुला था जिसमें इस शब्द को लिखा गया है और इसी बात को लिखा गया है, इसका मतलब लिखा गया है। कोई केशव बेदी का ये ट्विटर हैंडल है और इन्होंने पौने एक बजे रात के 14 फरवरी 2021 को इस श्लोक की व्याख्या इस तरह की है कि काली का पुराण पुराण और शारंगधर पद्धति के अनुसार वेद मार्ग का अनुसरण करने वाला हिंदू मान्य है, इसका ये मतलब है। तो वैसे मुझे नहीं मिला, लेकिन संस्कृत के जो जानकार हैं, बार बार कह रही हूं, हमारा मार्गदर्शन जरूर करें। सिंधु के प्रभाव के अनुसार हम लोगों का सीमा निर्धारण कोई अभूतपूर्व घटना नहीं थी। राष्ट्र को नव चैतन्य प्रदान करने वालों ने घोषित किया था कि पुनः वेदों की ओर चलो। इस महान उद्घोषणा की ही वे निष्पत्ति थी। वैदिक धर्मानुसार स्थापित किए गए तथा वैदिक धर्म पर आधारित राष्ट्र का नाम वैदिक होना अपरिहार्य था। उस समय की संभावनाओं का विचार करते हुए वैदिक प्रथा के अनुसार ही नाम दिया गया था। सारांश में इतिहास के निष्कर्ष के अनुसार जो घटनाएं घटी वे हम लोगों की अपेक्षा अनुसार प्रत्यक्ष रूप में भी उसी क्रम से घटी। तो मेरी कोशिश है कि मैं इसको बहुत आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूं ताकि आप हर शब्द को समझ सकें, क्योंकि इतनी संस्कृतनिष्ठ हिंदी का इसमें इस्तेमाल किया गया है कि बहुत सारे लोगों को इसके शब्दों को समझने में काफी दिक्कत हो रही होगी। और क्योंकि मैं एक फास्ट रीडर हूं और मुझे स्लो रीडिंग करने में दिक्कत हो रही है, तो प्लीज काइंडली एडजस्ट। मैं आप लोगों के हिसाब से एडजस्ट कर रही हूं, आप लोग भी प्लीज मेरी रीडिंग के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर लें। स्वदेश प्रेम से प्रेरित होकर किसी लिखे पुराण में स्पष्ट उल्लेख है कि विक्रमादित्य के पोते शालिवाहन ने विदेशियों को हिंदुस्तान पर विजय पाने का दूसरा प्रयास विफल किया तथा उन्हें सिंधु के पार खदेड़ दिया। तो मैंने इसके ऊपर कोई सर्च नहीं किया है फिलहाल, क्योंकि अमूमन सर्च में कुछ दिखाता भी नहीं है नो रिजल्ट के अलावा, इसलिए अब मैं कुछ कुछ चीजें छोड़ती हुई चल रही हूं। एक राजाज्ञा द्वारा उसने घोषित किया कि इसके पश्चात हिंदुस्तान तथा अन्य हिंदू राष्ट्रों के बीच सिंधु ही सीमा रेखा मानी जाए।
तो हिंदू अहिंदू ये शब्दावली का वह इस्तेमाल कर रहे हैं, जरा गौर कीजिए। इससे पहले भारतवर्ष के लिए आर्य अनार्य शब्दावली का उन्होंने इस्तेमाल किया है और अब हिंदू अहिंदू शब्दावली का वे इस्तेमाल कर रहे हैं। हिंदू ये लोग जो सिंध पार करके भारत की धरती पर आ गए और यहाँ सिंधु न कह पाने की एवज में अपने आप को हिंदू कहने लगे। और दूसरे अहिंदू कौन हुए? वही इनके जाति बांधव जिनसे स्वतंत्र होकर बड़ी मुश्किल से ये लोग यहाँ सिंधु नदी जिसे ये समुद्र समझते थे उसे पार करके यहाँ पर आए। पंजाब नोट्स करके जो मैंने आपको आर्टिकल पढ़ने के लिए बोला था उसमें इस चीज को मेंशन किया गया है कि ये लोग सिंधु नदी ही इनके लिए समुद्र के समान थी और बाकी नदियां भी। तो ये जो सात नदियों का जिक्र ये लोग करते हैं ना सप्त सिंधु के लिए, वही है कि सात समंदर पार करके ये लोग आए। जब भी आप सात समंदर पार की बात सुने तो आप समझ जाइएगा ये सात नदियों को सात समंदर कह रहे हैं, जो इनके लिए बहुत विशाल थी उस समय। तो अब यहाँ पर कुछ संस्कृत के श्लोक हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि इसे बिना त्रुटि के पढ़ सकूं। एतस्मिन्नरे तरे त्र शालिवाहन भूपतेः विक्रमादित्य पौत्रश्च पितृराज्यं प्रपेदिरे जित्या शकान दुराधर्षान चीन तैत्तिरी देशजान बाल्हिकान काम रूपांश्च रोमजान खुरजान शठान तशा कोशान गृहीत्वाच दड योग्या नकारयत। माफ कीजिएगा मेरी संस्कृत अच्छी नहीं है। स्थापिता तेन मर्यादा मलेच्छ यारणा पृथक पृथक सिंधु स्थान निमित्त गेम राष्ट्र मारस्य चोत्तमम। ये तो अभी हमने पढ़ा। मलेच्छ स्थानम परम सिद्धौ कृत तेन महात्मना। भविष्य पुराण प्रतिसर्ग अध्याय दो। माफी चाहूंगी, मैं जानती मैंने अच्छा नहीं पढ़ा, बट आप इसका पीडीएफ खोलकर देख सकते हैं और खुद इस चीज को पढ़ सकते हैं जो यहाँ पर लिखी है। और उसके बाद अगला टॉपिक सुनिए, सिंधु ही हिंदुस्तान की स्फूर्ति। हम लोगों के देश का प्राचीनतम नाम सप्त सिंधु अथवा सिंधु होने के निश्चित प्रमाण उपलब्ध हैं। भारतवर्ष नाम भी इसके पश्चात ही दिया गया था। भारतवर्ष नाम इसके पश्चात दिया गया तो फिर हिंदुस्तान देने की क्या जरूरत थी? हिंदू राष्ट्र के पीछे आप लोग क्यों पड़े हैं? इसका जवाब भी मिल जाता तो अच्छा था। यह नाम व्यक्तिनिष्ठ है तथा इसमें किसी व्यक्ति के प्रति निष्ठा प्रकट की गई है। ओके, किसी का व्यक्तिगत यश व कीर्ति कितनी भी उज्जवल क्यों ना हो, समय के साथ उसमें कमी आने लगती है। इस प्रकार के नाम से व्यक्ति विषयक मधुर भावनाओं की स्मृतियां जुड़ी रहती हैं। तथापि किसी अत्यंत कल्याणकारी तथा चिरंतन प्रकृति कृति से संबद्ध नाम की तुलना में किसी व्यक्ति के पराक्रम तथा उसकी महानता के कारण जो नाम महत्वपूर्ण बन जाता है। तो अगेन नाम की महिमा यहाँ पर आ गया, जो हमने पहले ही चैप्टर में पढ़ा था कि किसी नाम को स्थापित करने के लिए कितना जतन करना पड़ता है। वह नाम सदैव जागृत रहने वाला स्वत्व की पहचान तथा कृतज्ञता का स्थायी तथा अधिक प्रभावी स्फूर्ति स्थान नहीं बन सकता। सम्राट भरत का निधन हो गया, अन्य सम्राटों की भी मृत्यु हो गई, परंतु सिंधु अखंड व चिरंतन बनी हुई है। हम लोगों के स्वाभिमान को प्रज्वलित करती हुई हम लोगों की कृतज्ञता बुद्धि सदैव जागृत रहती है तथा सदैव स्फूर्तिदायक बनकर प्रवाहित हो रही है। हम लोगों के प्राचीनतम भूकाल से हमारे सुदूर भविष्य काल को जोड़ने वाला राष्ट्र का अत्यधिक आवश्यक तथा जीवभूत पृष्ठ वंश का पटिका मेरुदंड ही है। हम लोगों के राष्ट्र से इस नदी का संबंध होने के कारण तथा उसके नाम से हम लोग एक रूप हो गए हैं, इसलिए प्रकृति भी हम लोगों का साथ दे रही है, ऐसा कहना गलत नहीं होगा। हम लोगों के राष्ट्र के भविष्य का आधार इतना सुदृढ़ है कि मानवीय काल गणना के अनुसार ये युगों युगों तक चिरंजीव बना रहेगा। इसी प्रकार के विचार उस समय के चिंतकों तथा कृतिवंतों के मन में उत्पन्न हुए होंगे। तो साहित्य में जो भरपूर अतिशयोक्ति अलंकारों के साथ बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है अपनी झूठी शौर्य गाथा का, उसका जिक्र यहाँ पर वे कर रहे हैं। इसी कारण हम लोगों के राष्ट्र को प्राचीन वैदिक नाम हिंदुस्थान से संबोधित करते हुए अधिक प्रतिष्ठित बनाने का विचार उन्हें उचित प्रतीत हुआ होगा। सिंधुस्थान राष्ट्र मारस्य चोत्तमम। तो आज का ये एपिसोड हम यहाँ पर समाप्त करते हैं, लेकिन इतना बता दूं कि यहाँ पर सारी की सारी जो है नाम की महिमा सावरकर रख रहे हैं और ये भी बता रहे हैं कि किस तरीके से इन लोगों ने बड़ी मुश्किल से जान छुड़ाकर अपने जाति बांधवों से ये लोग भागकर यहाँ आए थे और सप्त सिंधु इसीलिए इन्हें इतना प्यारा है। सिंधुस्थान कभी हिंदुस्थान का ये जिक्र करते रहे हैं बीच बीच में, तो इससे पता चलता है कि इनकी क्लैरिटी नहीं है या ये बात पे क्लियर है कि लोगों को कंफ्यूज कैसे करना है। दोनों ही बातें हो सकती हैं। इसी के साथ आज का ये एपिसोड मैं समाप्त करती हूँ। आपको ये एपिसोड कैसे लग रहे हैं और मेरी संस्कृत के लिए मैं दोबारा क्षमा चाहती हूँ। मिलते हैं अगले एपिसोड में, लेकिन आप AmbedkarNama को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।